हेलो दोस्तों, Yatharth Hindi education classes में आप सभी का स्वागत है। आज की क्लास में हम पढ़ेंगे हिंदी साहित्य में भक्तिकाल से संबंधित कुछ इम्पोर्टेंट नोट्स। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी क्लास को। ये क्लास हिंदी टीजीटी पीजीटी नेट आदि के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट है। तो आज हम पढ़ेंगे भक्ति काल के बारे में, ठीक है। आज हम पढ़ेंगे भक्ति काल के बारे में, जो कि विभिन्न विद्वानों के द्वारा इसका नामकरण किया गया है, अलग अलग काल विभाजन किया गया है, अलग अलग वर्षों दिए गए हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्लास को। विभिन्न विद्वानों द्वारा भक्ति काल का काल विभाजन, अलग अलग विद्वानों के द्वारा क्या समय बताया गया है पढ़ते हैं। पहला है देखिए मिश्र बंधु। मिश्र बंधु ने 1444 से 1560 विक्रमी तक का समय पूर्व माध्यमिक काल के नाम से माना है और जो कि भक्ति काल के अंतर्गत आता है, यानी कि यह भक्ति काल है, ठीक है। यह क्या है? भक्ति काल। भक्ति काल का ही हम आ, समय पढ़ रहे हैं, अलग अलग विद्वानों के अनुसार है। तो मिश्र बंधु के अनुसार क्या रहा, इन्होंने इसके दो भाग किए हैं, एक तो पूर्व माध्यमिक भक्ति काल बताया है और दूसरा प्रौढ़ माध्यमिक काल बताया है। तो इन्होंने भक्ति काल को ही नाम दिया है पूर्व माध्यमिक काल और प्रौढ़ माध्यमिक काल। मिश्र बंधु के अनुसार यह समय है तो 1444 से 1560, 1444 से 1560 विक्रमी तक का समय इन्होंने पूर्व माध्यमिक काल का बताया है और 1561 से 1680 विक्रमी तक का समय इन्होंने प्रौढ़ माध्यमिक काल का समय बताया है। क्योंकि विद्वानों के अनुसार भी काल कभी कभी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि मिश्र बंधु के अनुसार भक्ति काल का समय क्या है या फिर शुक्ल जी के अनुसार भक्ति काल का समय क्या है, ठीक है। तो उसके अनुसार हमने क्या देख लिया, ये मिश्र बंधु के अनुसार देख लिया। जो मिश्र बंधु है इनके अनुसार पूर्व माध्यमिक काल, प्रौढ़ माध्यमिक काल दो भाग हैं। पहले भाग में 1444 से 1560 विक्रमी का समय है और जो प्रौढ़ माध्यमिक है उसका समय 1561 से 1680 विक्रमी है, ठीक है। अगला आया आपका शुक्ल जी का। तो शुक्ल जी ने भक्तिकाल का समय क्या माना है, संवत 1375 से 1700 विक्रमी, यह माना है शुक्ल जी ने, संवत 1375 से 1700 विक्रमी। फिर है डॉक्टर रामकुमार वर्मा। डॉक्टर रामकुमार वर्मा के अनुसार भक्ति काल का समय रहा 1375 विक्रमी से 1700 विक्रमी। तो यह समय आचार्य शुक्ल जी के अनुसार और डॉक्टर रामकुमार वर्मा जी के अनुसार एक ही है, ठीक है, समय सेम है दोनों के अनुसार। अगले आते हैं डॉक्टर गणपति चंद्र गुप्त। तो डॉक्टर गणपति चंद्र गुप्त जी ने भक्ति काल का समय 1350 से 1500 ईस्वी माना है, ठीक है। किसने? गणपति चंद्रगुप्त जी ने जो भक्ति काल का समय है वह 1350 से 1500 विक्रमी का माना है। आगे बढ़ते हैं। मुस्लिम बुतपरस्ती के खिलाफ थे, उनको भी हिंदुओं की तरह माला जपते देखा गया, परंतु आंतरिक शुद्धि का अभाव था। बौद्ध धर्म की विकृतियों के खिलाफ शंकराचार्य ने अद्वैत मत की स्थापना की। शंकराचार्य ने अद्वैत मत की स्थापना की। किसने की अद्वैत मत की स्थापना? शंकराचार्य ने, ठीक है। तो बौद्ध धर्म की विकृतियों के खिलाफ, कि जो बौद्ध धर्म की विकृतियां मतलब धीरे धीरे बौद्ध धर्म में भी कुछ कमियां आने लग गई थी, तो <clears throat> उनको देखते हुए शंकराचार्य जी ने क्या किया? अद्वैत मत की स्थापना की। विष्णु के अवतारों की भक्ति ने लोगों को आकृष्ट किया और जो विष्णु के अवतारों की भक्ति यानी कि जैसे कि कृष्ण और जैसे कि राम, उनकी भक्ति ने उन्हें विष्णु का अवतार माना जाता है तो उनकी भक्ति ने लोगों को आकृष्ट किया मतलब अपनी ओर खींचा। भक्ति का मार्ग सबके लिए खुल गया और धीरे धीरे भक्ति का मार्ग सबके लिए खुल गया। अनाचार, मिथ्याचार, आडंबर, पाखंड, कर्मकांड ही कुछ कारक थे जिसके कारण भक्ति आंदोलन को बल मिला। और अब भक्ति आंदोलन को बल मिलने का कारण क्या था? क्या था उस समय की अनाचार बढ़ गया था, मिथ्याचार बढ़ गया था। मिथ्या का मतलब झूठ है, अनाचार का मतलब अच्छा व्यवहार नहीं रहा, गंदा व्यवहार स्टार्ट हो गया। आडंबर होने लगे, ढोंग होने लगे, पाखंड होने लगे, कर्मकांड भी बहुत ज़्यादा बढ़ गए, तो उसके कारण ही जो भक्ति आंदोलन था इसको बल मिला। इसके लिए वह इसके लिए परिस्थितियाँ बनी और भक्ति आंदोलन की परिस्थितियाँ बनी, यानी कि भगवान की भक्ति का मार्ग खुल गया। भक्ति काल में चार काव्य धाराएँ हैं। तो अब जो भक्ति काल की हैं उसमें कितनी काव्य धारा आती है? चार काव्य धारा आती हैं, जिनका प्रतिनिधित्व अलग अलग चार कवियों द्वारा किया गया, जो निम्नलिखित है। तो चार धाराएँ आती हैं और उनका प्रतिनिधित्व चार कवियों द्वारा किया गया, जो कि अलग अलग कवि थे। अब उनके नाम हम पढ़ लेते हैं कि कौन से कवि ने किस धारा का प्रतिनिधित्व किया। जैसे अगर हम संत काव्य धारा की बात करें, संत काव्य धारा ये किस नाम से जानी जाती है? ज्ञानाश्रयी शाखा, क्योंकि इसमें ज्ञान पर बल दिया गया है, ठीक है। और ब्रह्म ब्रह्म की प्राप्ति ज्ञान के माध्यम से बताई गई है और गुरु को इसमें ज़्यादा महत्व मिलता है। तो ये ज्ञानाश्रयी जो संत काव्य धारा है, इसे ज्ञानाश्रयी शाखा के नाम से जाना जाता है। और इसकी प्रतिनिधि कवि कौन थे? कबीरदास जी थे, ठीक है। कबीरदास जी इसकी प्रतिनिधि कवि रहे, कवि हुए। अगली आती है सूफी काव्य धारा। सूफी काव्य धारा में क्या था? यह प्रेमाश्रयी शाखा के नाम से आती है, क्योंकि इसमें प्रेम पर अधिक बल दिया गया, प्रेम से संबंधित ग्रंथ ही लिखे गए। और यह रचना किसकी है? सॉरी, यह प्रतिनिधि कवि कौन रहे इसमें? जायसी रहे, ठीक है। संत काव्य धारा में प्रतिनिधि कवि कबीर रहे, सूफी काव्य धारा में प्रतिनिधि कवि जायसी रहे। और संत काव्य धारा जो है वह ज्ञानाश्रयी शाखा कहलाती है और सूफी काव्य धारा प्रेमाश्रयी शाखा कहलाती है। अगले आते हैं राम काव्य धारा। राम काव्य धारा के प्रतिनिधि कवि रहे तुलसीदास। कृष्ण काव्य धारा, इस काव्य धारा के प्रतिनिधि कवि रहे सूरदास। राम काव्य धारा में राम से संबंधित ग्रंथ लिखे गए, राम की भक्ति से संबंधित ग्रंथ लिखे गए। कृष्ण काव्य धारा में कृष्ण से संबंधित ग्रंथ, इनकी भक्ति से संबंधित ग्रंथ लिखे गए। सूफी काव्य धारा में प्रेम से संबंधित ग्रंथ लिखे गए, जिसमें कि उसी को ब्रह्म के रूप में स्वीकार किया गया। और संत काव्य धारा में लोगों को जगाने वाले, जैसे कबीरदास जी के दोहे थे इस टाइप की, जिसमें कि गुरु के महत्व को बताया गया था और ज्ञान के महत्व को बताया गया था और उसी के माध्यम से ब्रह्म प्राप्ति के महत्व को बताया गया था, तो वह आपकी ज्ञानाश्रयी शाखा में आया।
ये आपके हो गए प्रतिनिधि कवि संत काव्यधारा के कबीरदास, सूफी काव्यधारा के जायसी, राम काव्यधारा के तुलसीदास और कृष्ण काव्यधारा के सूरदास। ये इनकी प्रतिनिधि कवि हो गए। फिर है प्रमुख पंथ और उनसे संबंधित संत। उस समय में जो प्रमुख पंथ थे कौन कौन से विकसित हुए थे और उनसे संबंधित संत कौन थे? तो पहले आपका आता है संत कबीरदास। इनसे संबंधित पंथ था कबीर पंथ और इनका जीवन काल कबीरदास जी का जीवन काल 1455 से 1575 विक्रमी तक का रहा। फिर आते हैं रविदास। इनका, इन्हें रैदास भी बोला जाता है। तो रैदासी संप्रदाय की इन्होंने स्थापना की और कबीर के ये समकालीन माने जाते हैं। इनके जन्म के विषय में कोई एग्जैक्ट जानकारी नहीं है, हालाँकि मतभेद हर किसी के जन्म के बारे में है। अगले आते हैं गुरु नानक। ये सिख पंथ की स्थापना की और संवत 1526 से पंद्रह सौ छियानवे विक्रमी तक का इनका समय माना जाता है। अगले हैं लालदास। इन्होंने की लाल पंथ की स्थापना संवत पंद्रह सौ सत्तानवे से सत्रह सौ पाँच विक्रमी समय का इनका जीवन काल रहा। फिर आते हैं दादू दयाल, जिन्होंने की दादू पंथ की स्थापना की 1601 से 1660 विक्रमी तक का इनका जीवन काल रहा। अगले आते हैं हरिदास निरंजनी, जिन्होंने की निरंजनी संप्रदाय की स्थापना की और इनके केवल देहांत के विषय में ही यहाँ पर लिखा गया है, जो कि 1617 विक्रमी के आसपास है। अगले आते हैं मलूकदास, इन्होंने मलूक पंथ की स्थापना की। इनका जीवन काल 1631 से सत्रह सौ उनतालीस विक्रमी तक का माना गया माना गया है। तो ये हैं संत और उनसे संबंधित पंथ, जिन्होंने पंथ का विकास किया और जो उनका जीवन काल रहा उस समय का, ये उनके बारे में हो गया। फिर आते हैं अलवार भक्त। अलवार भक्त कौन थे? वैष्णव भक्त ही तमिल भाषा में जो अलवार भक्त थे वो वैष्णव भक्त थे, तो वैष्णव भक्त ही तमिल भाषा में आलवार भक्त कहलाते थे। ठीक है, जो वैष्णव भक्त थे वे तमिल भाषा में क्या कहलाते हैं? अलवार। वैष्णव का मतलब है जो कि विष्णु के उपासक थे और शैव का मतलब जो कि शिव के उपासक थे। ठीक है, अलवार कौन है? वैष्णव भक्त हैं, यानी कि वे विष्णु के उपासक हैं। इन अलवार यानी कि वैष्णवों ने आस्तिकता के प्रचार के लिए एक धार्मिक क्रांति की थी। अलवारों आलवारों का मुख्य उद्देश्य भक्ति भाव को जगाना व आस्तिकता का प्रचार प्रकार प्रचार करना था। इनके पद शैली में लिखे गीत तमिल भाषा में हैं। जो इन्होंने गीत लिखे थे, इनके पद शैली में जो इन्होंने गीत लिखे थे वह किस भाषा में है? तमिल भाषा में है। अलवार कौन थे? वैष्णव भक्त यानी कि विष्णु के भक्त थे। वैष्णव कौन कहलाते हैं? जो कि विष्णु के भक्त हैं और इन्हें अलवार नाम से जाना जाता था। अलवार भक्तों में आते हैं, क्योंकि अलवारों की संख्या कितनी मानी गई है? बारह मानी गई है। तो वे बारह अलवार भक्त कौन कौन से हैं? सरोयोगी, भूतयोगी, भ्रांतियोगी, भक्तिसार, षटकोप, मधुर कवि, कुलशेखर, विष्णुचित्त, गोदा, भक्ति ध्रुरेणु, मुनिवाहन और परकाल। ये जो हैं अलवार भक्तों की संख्या है बारह और ये सभी अलवार भक्तों के नाम हैं। फिर है निर्गुण भक्ति। निर्गुण भक्ति निराकार की भक्ति है, जिसमें कि भगवान का कोई रूप, गुण या कुछ नहीं माना गया है, बस एक निराकार मन में एक कल्पना की है कि वह निराकार है। तो ब्रह्म के दो स्वरूप हैं, निर्गुण और सगुण। एक तो सगुण है, सगुण में जिसमें कि उनका रूप, रंग, आकार है, जैसे कि कृष्ण मान सकते हैं आप, राम मान सकते हैं। तो और निर्गुण में क्या है, जिसके कि कोई रंग, रूप, आकार कुछ भी नहीं है। तो निर्गुण भक्ति में ईश्वर को घट घट का स्वामी मानते हैं और जो निर्गुण भक्ति है उसमें ईश्वर को क्या माना गया है, घट घट का स्वामी, यानी कि हर स्थान का स्वामी माना गया है। तो निर्गुण भक्ति में कोई आलंबन न होने के कारण जनसाधारण के लिए ग्राह्य नहीं है, क्योंकि निर्गुण भक्ति में उसका कोई रूप, रंग, आकार है ही नहीं, तो इसलिए क्या है, साधारण जनता के लिए इसे समझना मुश्किल है, आसान नहीं है, इसलिए साधारण जनता इसको ग्रहण नहीं करती है। निर्गुण भक्ति के लिए गुरु का एक विशेष महत्व है और जो निर्गुण भक्ति है इसमें इन्होंने गुरु को एक विशेष महत्व दिया है। निर्गुण भक्ति में नाम जप साधना की महत्ता है और इसमें क्या है, नाम जप साधना की महत्ता स्वीकार की गई है। नाम सभी बंधनों को काट देता है और इनका मानना है कि जो नाम है वह सभी बंधनों को काट देता है। नाम ही भक्ति व मुक्ति का दाता है। निर्गुण भक्ति मानव को एक ऐसी विश्वव्यापी धर्म से जोड़ती है जहाँ जाति पाति, छुआछूत, वर्ण भेद नहीं होता। निर्गुण भक्ति में सहज साधना की महत्ता है। जैसे निर्गुण भक्ति में दैन्य की भावना को वही महत्व प्राप्त है जो सगुण भक्ति में दिखाई देता है। निर्गुण भक्ति का मार्ग ज्ञान मार्गी है, ज्ञान के आधार पर ब्रह्म की प्राप्ति होती है। रहस्यवाद भी निर्गुण ब्रह्म पर ही आश्रित है और जो रहस्यवाद है यह क्या है, निर्गुण ब्रह्म पर ही आधारित है। रहस्यवाद माधुर्य भाव की निर्गुण भक्ति की है। निर्गुण भक्ति में मानसिक भक्ति पर बल दिया जाता है क्योंकि मानसिक जब आडंबर रहित होता है। मानसिक मतलब अपने दिमाग के अंदर निर्गुण की एक निर्गुण को जपना। निर्गुण भक्ति के माध्यम से समाज में समरसता लाने का प्रयास किया गया। निर्गुण भक्ति में प्रेम का विशेष स्थान है। प्रेम के बिना भक्ति संभव नहीं। तो उनका क्या मानना था कि प्रेम के बिना भक्ति संभव नहीं है। फिर आते हैं प्रमुख वैष्णव संप्रदाय। अभी हमने वैष्णव संप्रदाय की बात करें तो जो कि सगुण संप्रदाय है, तो वैष्णव शब्द का वास्तविक अर्थ है सात्विक होने से। क्या है? सात्विक होने से है। यहाँ वैष्णव धर्म का संबंध विष्णु से है। जो वैष्णव धर्म है इसका संबंध किससे है? विष्णु से है, क्योंकि इस धर्म में विष्णु पूजा का महत्व है। इसके अंतर्गत इसके अंतर्गत पांच रात्र परम तत्व, मुक्ति, युक्ति, योग, विषय और नारायणी एवं सात्वत संप्रदायों को स्थान दिया गया है। गीता ग्रंथ में वैष्णव भक्ति के दर्शन परिलक्षित होते हैं। वैष्णव भक्ति का विस्तार विश्लेषण सांडिल्य भक्ति सूत्र व नारद भक्ति सूत्र में मिलता है। तो जो वैष्णव भक्ति है इसका हमको विस्तार से विश्लेषण या वर्णन किसमें मिलता है? सांडिल्य भक्ति या सूत्र या नारद भक्ति सूत्र व नारद भक्ति सूत्र में मिलता है। सांडिल्य भक्ति सूत्र में भक्ति के दो भेद, जो सांडिल्य भक्ति सूत्र है इसमें भक्ति के दो भेद बताए गए हैं, एक परा और दूसरा अपरा। वैष्णव भक्ति मार्ग में मार्ग हमें गीता के अतिरिक्त महाभारत व पुराणों में भी मिलता है। विष्णु वासुदेव की एकता स्थापित करने वाले भक्ति संप्रदायों में भागवत संप्रदाय के बाद सात्वत धर्म माना जाता है। वासुदेव को इसका प्रवर्तक भी स्वीकार किया गया है। वासुदेव व सात्वत दोनों शब्द पर्यायवाची शब्द हैं। सांडिल्य सूत्र की सबसे मौलिक बात भक्ति पथ है, जो सभी भक्तों के लिए समान रूप से है, क्योंकि जब तक भक्ति का उदय नहीं होता आत्मा जन्म मरण के बंधन में बंधी रहती है। तो भक्ति भाव आने पर भवचक्र का बंधन कटता है। सांडिल्य के अनुसार भक्ति शुद्ध रागात्मकता वृत्ति है। वैष्णव को विविध रूपों में स्थापित करने वाला आचार्यों का युग ग्यारहवीं शताब्दी से सोलहवीं शताब्दी तक स्वीकार किया जाता है। यदि रामानुजाचार्य जो कि दस सौ सत्रह से ग्यारह सौ सत्ताईस ईस्वी से शुरू करें तो निम्बार्काचार्य, विष्णु स्वामी, माधवाचार्य, वल्लभाचार्य तक का जो काल आता है वह वैष्णव भक्ति में ही आता है। इसी के साथ ये क्लास हमारी यहीं पर एंड होती है। भक्ति काल के विषय में आगे की जानकारी हम अगली क्लास में पढ़ेंगे। तब तक अपनी तैयारी को जारी रखिए। धन्यवाद।